श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Gyan ka sagar में। 15 जनवरी रविवार के दिन अष्टमी तिथि है और इसी दिन मकर संक्रांति का पावन पर्व भी है। आपको मात्र 21 तिल के दाने और एक टुकड़ा गुड़ से अचूक उपाय करना है। आपकी हर इच्छा पूरी जरूर होगी। कैसे करना है पूज्य गुरु जी की कथा से बहुत ही आसानी से समझाऊंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखना। ये उपाय रविवार की संक्रांति को करना है और साथ ही इसे सूर्य के ढलने से पहले करना है। देखो सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहले हमें लेना है काला तिल और कितने दाने लेने हैं, 21 ले सकते हैं, 11 ले सकते हैं या 108 दाने भी ले सकते हैं। दूसरी चीज़ हमें क्या लेनी है, एक गुड़ का टुकड़ा और अंत में हमें क्या लेना है, एक लोटा ले लेना है। किसका, तांबे का लोटा। अब क्या करना है, ध्यान से सुनना। हमें क्या करना है, जो हमने काला तिल लिया था उसे हमें पीस लेना है बारीक से, उसका पाउडर बना लेना है। आप चाहे मिक्सी में पीस सकते हैं या फिर आप सिलबट्टे में पीस लें, पर उसका एक बारीक सा पाउडर बना लेना। अब क्या करना है, उस पर जो हमने पाउडर बनाया है उस पर हमें क्या डालना है, 2 चम्मच कच्चा दूध डाल देना है और तिल के साथ मिला के उसे एक पेस्ट टाइप का बना देना है। अब हमें क्या करना है, जो हमारी ये तीन चीज़ें हैं, तिल का पेस्ट, गुड़ और लोटा, और लोटे में हमें जल भर लेना है और पहुंच जाना है कहाँ, इन तीनों चीज़ों को लेकर महादेव के शिवलिंग के पास। अब हमें क्या करना है, हमें जो काले तिल और कच्चे दूध वाला पेस्ट बनाया था उसका क्या करना है, उसका हमें शिवलिंग के ऊपर अच्छे से लेपन कर देना है। हमें क्या करना है, उस पेस्ट का महादेव के शिवलिंग के ऊपर अच्छे से लेपन कर देना है और पितरेश्वर महादेव का नाम याद रखना, नाम पितरेश्वर महादेव का नाम लेना है जब आप लेपन कर रहे होंगे। अब जो हमारे पास गुड़ है उसे लोटे के जल में मिला देना है। जल है ये गुड़ मिश्रित जल हो गया है। अब इसे क्या करना है, हमें शिवलिंग पर चढ़ा देना है और किसका नाम लेना है, सुरेश्वर महादेव का नाम लेना है। किसका नाम, सुरेश्वर महादेव का नाम। और जल चढ़ाते हुए अपने मन की बात भोले बाबा से बोल देनी है। यही छोटा सा उपाय था, जरूर करिएगा। कोशिश की है आपको बहुत ही आसानी से समझाने की। अगर वीडियो आपको शिक्षाप्रद लगे तो हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर देना। धन्यवाद।